नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। एक छोटा सा प्रयास मैं करने जा रहा हूँ, एक छोटी सी सीरीज़ की हम शुरुआत कर रहे हैं जिसमें हम छोटे-छोटे वीडियो बनाएंगे पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के बारे में या फिर आप कहें लाइफ स्किल के बारे में। और इसमें जो पहला टॉपिक हमने चुना है, इस टॉपिक का नाम है एंगर, गुस्सा। एक छोटी सी कहानी के साथ मैं इसको शुरू करना चाहूँगा। दोस्तों, जब मैं पूरे अपने स्कूल टाइम में था और कॉलेज टाइम में था, और इसके बाद जब मेरे भाई बहन स्कूल और कॉलेज पढ़ने जाया करते थे, तो मैं उनसे सिर्फ एक ही बात कहा करता था कि अगर तुम अपनी स्कूल लाइफ को बहुत अच्छे से निकालना चाहते हो या फिर अपनी कॉलेज लाइफ को बहुत अच्छे से निकालना चाहते हो, एक चीज़ जिस पर आपको कंट्रोल करना है वो है आपका एंगर। फिर धीरे-धीरे ये बात और भी अच्छे से समझ में आने लगी। जैसे जैसे मैं लोगों से इंटरेक्ट करते रहा, अलग-अलग तरीके के लोग हमको मिलते रहे, और मैंने सच में ये देखा है कि ये जो एंगर है, गुस्सा है, ये कहने को तो सिर्फ एक इमोशन है, पर अगर इसका हमने गलत इस्तेमाल किया तो इससे बहुत बहुत बड़ा नुकसान होता है, और इससे जो नुकसान होते हैं वो कभी भर नहीं पाते। अब इसके लिए एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाता हूँ। एक छोटा सा बच्चा था, उसको बहुत बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था। तो उसके पापा ने कहा कि यार अगर तुमको गुस्सा कंट्रोल करना है तो इसका एक तरीका है। उसने कहा पापा क्या कर सकते हैं हम गुस्से को कंट्रोल करने के लिए? तो उन्होंने कहा कि जब भी तुमको गुस्सा आए ना, तो जो तुम्हारे सामने एक दीवार लगी हुई है उस दीवार पे तुम एक कील ठोक दिया करो। बच्चे ने कहा अच्छी बात है। तो बच्चे को जितनी बार गुस्सा आता वो दीवार पे एक कील ठोक देता। ऐसा होते होते लगभग दो से तीन महीने का समय हो गया और अब बच्चे के गुस्से पे कंट्रोल आ गया था, क्योंकि धीरे-धीरे उस दीवार पे कीलों की संख्या कम होती जा रही थी। अब उस दीवार पे कम कीलें ठोकी जा रही थी। ऐसा समय बीता, छह महीने के बाद वो समय आ गया कि जब उस बच्चे को उस दीवार पर एक भी कील ठोकने की जरूरत नहीं पड़ी। वो अपने पापा के पास आया, उसने कहा पापा देखिए अब मैंने अपने गुस्से पर कंट्रोल कर लिया है और अब मुझे एंगर नहीं आता। पापा ने कहा बहुत अच्छी बात है। अब पापा ने उसको एक और टास्क दिया। उन्होंने कहा कि बेटा जिस दीवार पे तुमने ये सारी की सारी कील ठोकी थी ना, अब उन कीलों को वापस से निकालो। तो बेटे ने कहा ठीक है, हम ये भी कर देते हैं। तो उस बेटे को एक दिन का समय लगा और जितनी भी उस दीवार पे उसने कील ठोकी थी वो सारी की सारी कील उसने निकाल दी। अब पापा आते हैं और उस बेटे से कहते हैं कि बेटा देखो, तुमने अपने गुस्से पर तो कंट्रोल कर लिया, पर दीवार पर तुमने जो ये कील ठोकी थी क्या उसके धब्बे कभी जाएंगे? ये जो गड्ढे अब दीवार पे हो चुके हैं क्या उनको तुम दोबारा भर पाओगे? सेंस ये है कि गुस्से पे हम कई बार ऐसी बातें कह देते हैं, कई बार हम ऐसे काम कर देते हैं जिनको हम चाह के भी दोबारा ठीक नहीं कर सकते। गुस्सा जो सबसे ज़्यादा हर्ट करता है वो करता है दूसरे के इमोशंस को, दूसरे की फीलिंग को।
इस गुस्से को हम कितना गलत यूज़ करते हैं, कभी अपने माँ बाप पर, कभी अपने चाहने वालों पर, कभी अपने दोस्त पर। हम गुस्से में बहुत सी बातें कह देते हैं, हमको एक या दो घंटे के बाद ये रियलाइज़ भी हो जाता है कि यार हमने इससे जो बात कही थी वो गलत है, उसको बुरा लगा, हम उसको सॉरी भी बोलते हैं। पर क्या आपको कभी ये फील होता है कि वो बात अब उसके जहन में रह जाएगी और कभी भी ऐसा मूवमेंट होगा ना, वो आपको कहेगा इसको बहुत गुस्सा आता है, और बहुत मुश्किल से आपकी इमेज फिर चेंज होती है। ये जो एंगर है ये लाइफ को बर्बाद कर देता है और मैंने ये देखा है अपनी आंखों से इस चीज़ें को। इसीलिए this is my humble request दोस्त गाइस कि इस इमोशंस को कंट्रोल करना सीखो। देखो, कभी भी कोई इमोशन बुरा नहीं होता, गुस्सा भी एक बुरा इमोशन नहीं है, एंगर भी एक बुरा इमोशन नहीं है, बजाय कि आप उसे सही तरीके से यूज़ करना सीख जाएं। ठीक है, कई लोगों में गुस्सा होता है, जैसे कि मांझी साहब में गुस्सा था, देखा ना अपने माउंटेन मैन, तो मांझी में गुस्सा था कि यार इस पर्वत की वजह से मैं अपनी पत्नी को नहीं मिटा पाया, अब मैं इस पर्वत को मिटाऊंगा। था तो एक गुस्सा ना, तो उसने उस पर्वत को तोड़ दिया, एक अच्छे तरीके से कन्वर्ट कर लिया। ऐसे गुस्सा होना चाहिए, एंगर को वहाँ यूज़ करना चाहिए। एंगर को अपने दोस्तों, अपने घर वालों और अपनी लाइफ के साथ यूज़ मत करो। और आप भी जानते हैं कि ये गुस्सा कितने गलत काम करा देता है। तो गाइज़, उस स्टोरी को याद रखना कि आप कील तो निकाल दोगे, पर उसके बाद जो गड्ढे हो गए हैं वो निकालना बहुत मुश्किल होगा। Please please try to control your anger. It is not it is not rocket science, it is a basic life skill जो आपको एक बेहतर इंसान बनाती है। और जैसे ही आप अपने गुस्से पर कंट्रोल करोगे, trust me, you will feel change in your surrounding. लोग आपको पसंद करना शुरू कर देंगे, लोग आप, लोग आपकी रिस्पेक्ट करना शुरू कर देंगे। और खुश रहो यार, मुंह बनाने वाले लोग किसी को पसंद नहीं होते। वो खुद तो ख़राब होते हैं, साथ में चार लोगों का माहौल भी ख़राब करते हैं। हंसमुख मुख सबको पसंद होते हैं। Take care, best of luck, let's crack it.